इस दुनिया में हर कोई कुछ ना कुछ बेच रहा है। अब चाहे आप जॉब करने वाले हो या बिजनेस करने वाले हो, आप कोई ना कोई प्रोडक्ट या सर्विसेज को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट बेच रहे हो या आप उसके लिए काम कर रहे हो। इसलिए ये बात समझ लीजिए कि बिना sales के कोई बिजनेस नहीं चल सकता। अब रही बात सेलिंग की, तो सेलिंग एक निराशाजनक प्रोफेशन है जिसमें दुर्भाग्यवश बहुत बार रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है और ये इसलिए होता है क्योंकि हम इसे ठीक से समझ नहीं पाते हैं। इस बुक के ऑथर brian tracy कोई चीज़ खरीदने और बेचने के प्रोसेस के पीछे छिपी बुनियादी साइकोलॉजी के बारे में बताते हैं। वो बताते हैं कि आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट, मतलब आपने अपने दिमाग में जिस चीज़ या बात को बिठा रखा है, वह आपके sales परफॉर्मेंस को कैसे प्रभावित करते हैं और साथ ही हम अपने सेल्फ इमेज को कैसे बूस्ट कर सकते हैं। आगे वो बताते हैं कि कोई चीज़ खरीदने के डिसीजंस में शामिल कई इमोशंस, जैसे कि लोग कोई चीज़ क्यों खरीदते हैं, इस बात को उन्होंने बहुत एनालाइज करके बताया है कि लोग इमोशनली रूप से डिसीजन लेते हैं, फिर लॉजिकली रूप से उसे जस्टिफाई करते हैं। और इस बुक में ट्रेसी ने sales साइकिल के हर पहलू पर नज़र डालकर उन बातों को समझकर उन पर लागू होने वाले टिप्स और टेक्निक्स के बारे में बताया है। अब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए बुक्स में बताए गए मेन कॉन्सेप्ट्स की ओर चलते हैं। आगे है, लोग बेचना क्यों चाहते हैं, आपको sales पीपल क्यों बनना चाहिए। ये बात समझ लीजिए कि sales प्रोफेशन हाई इनकम और लाइफ टाइम जॉब सिक्योरिटी प्रदान कर सकते हैं। एक बार जब आप सीख जाते हैं कि कैसे बेचना है तो आप कुछ भी बेच सकते हैं। sales पर्सन अक्सर डॉक्टरों, वकील और आर्किटेक्ट सहित अन्य प्रोफेशनल से अधिक कमाते हैं और sales में जब इनकम की बात आती है तो इसकी कोई लिमिट नहीं होती। आगे है 80-20 रूल। जब आप sales के लिए पेरेटो प्रिंसिपल, जिसे 80-20 रूल भी कहा जाता है, इसे लागू करते हैं तो पता चलता है कि टॉप 20% लोग 80% पैसा बनाते हैं और बाकी के 80% लोग 20% पैसा बनाते हैं। इसलिए आप टॉप 20% का मेंबर बनने के लिए आपको अपने अंदरूनी और बाहरी कंपटीशन से थोड़ा बेहतर होना चाहिए। आपकी sales टेक्निक में एक छोटे से सुधार करके खुद के रेवेन्यू में भारी वृद्धि कर सकते हैं। सबसे अच्छी खबर यह है कि एक बेहतर sales पीपल बनने के लिए आवश्यक स्किल सीखना कोई मुश्किल नहीं है। उन स्किल में शामिल है एक पोटेंशियल कस्टमर की ज़रूरतों की पहचान करना कि आखिर आपका कस्टमर है कौन। नेक्स्ट वन, सही प्रश्न पूछकर जिस चीज़ के होने की संभावना लगे उसे सही और सटीक तरीके से करने के बारे में सोचकर करना। नेक्स्ट वन, बेहतरीन sales प्रेजेंटेशन बनाना। नेक्स्ट वन, होने वाली ऑब्जेक्शन और चिंताओं के लिए अधिक दृढ़ता के साथ रिस्पॉन्ड करना। नेक्स्ट वन, sales क्लोजिंग करने के लिए विभिन्न मेथड का यूज़ करना। और लास्ट में अपनी sales बढ़ाने के लिए और लोगों से अधिक रेफरल प्राप्त करने के तरीके की खोज करना। आगे है, यह आपके दिमाग से शुरू होता है। आपकी सेल्फ कॉन्सेप्ट उन विश्वासों का बंडल है जो आपके बारे में है। यह वह तरीका है जिससे आप खुद को देखते हैं और अपने जीवन के हर क्षेत्र में अपने बारे में सोचते हैं। अपने अंदर किसी चीज़ की चाह रखना महत्वपूर्ण है क्योंकि रिसर्च से पता चलता है कि आप जो कमाई करने की उम्मीद करते हैं उससे ऊपर या नीचे 10% से अधिक कमाई नहीं कर सकते।
साथ ही जितना बेहतर आप sales साइकिल में अपने प्लान, ऑर्डर और एक्शन को मिलाकर फैसला करते हैं, उतना ही आपके सफल होने के चांस बढ़ जाते हैं। अपने सेल्फ स्टीम को बढ़ाने के लिए पॉजिटिव तरीके से बात करने, अफर्मेशन, ट्रेनिंग और मोटिवेशन का यूज़ करें। सफल लोग उत्साही, आत्मविश्वासी शब्दों के साथ अपने अंदरूनी आवाज़ को आगे बढ़ाने पर फोकस करते हैं। एग्जाम्पल के लिए, यदि आप इस तरह के वाक्य को दोहराते हैं कि मैं खुद को पसंद करता हूँ, तो आपका सेल्फ स्टीम बढ़ना निश्चित है। जब आपका सेल्फ स्टीम बढ़ता है तो आपकी पावर और आपके काम करने की क्षमता इसके साथ बढ़ जाती है। आगे है, sales की गति को कैसे बढ़ाएं। sales करने में दो सबसे बड़ी बाधाएं हैं, जिसमें फेल होने का डर और रिजेक्शन होने का डर शामिल है। इससे निपटने के लिए सबसे पहले अपने सेल्फ स्टीम और सेल्फ कॉन्सेप्ट को बढ़ाएं और दूसरा यह समझें कि sales में रिजेक्शन होने की बात को पर्सनली रूप से लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और आप अपने आप में प्रैक्टिस, दृढ़ता और साहस की आदत को लाकर बेहतर बन सकते हैं। इसलिए किसी चीज़ को छोड़ने से बेटर है कि रिजेक्शन को हैंडल करने की क्षमता को डेवलप किया जाए। आगे है, गोल सेटिंग कैसे करें। ईयरली, मंथली, वीकली और यहाँ तक कि डेली sales गोल्स को भी सेट करें। फिर अपने गोल्स को प्राप्त करने के लिए आपको जो कुछ भी करना पड़े वह डिसाइड करें। अपने सबकॉन्शियस माइंड में इसे डालने के लिए अपने गोल को पेपर पर लिख डालिए। इसके लिए आप ब्रेनस्टॉर्मिंग की 20 आइडिया मेथड आजमाएं। एक प्रश्न के रूप में अपना मुख्य उद्देश्य लिखें, जैसे कि अगले 12 महीने में आप अपनी इनकम को कैसे दुगना कर सकते हैं। इस आंसर को पॉजिटिव रूप से प्रेजेंट टेंस में लिखें, जैसे कि मैं हर दिन पाँच एक्स्ट्रा कॉल करूंगा। आगे है, कोई आपसे भला कोई चीज़ क्यों खरीदेगा। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि लोग इमोशंस के आधार पर डिसीजन लेते हैं और फिर अपने लॉजिक के साथ अपनी खरीद को लॉजिकल बनाते हैं। और इसके पीछे दो प्राइमरी मोटिवेशन होती हैं, जो है प्रॉफिट और लॉस होने का डर। बात अगर प्रॉफिट की हो तो वो सबको चाहिए, लेकिन लॉस होने का डर तब होता है जब आपको किसी प्रोडक्ट में वीक पॉइंट क्या है पता चलता है। तब ऐसे समय में ऐसी सर्विस के साथ फंसने की चिंता बनी रहती है और कस्टमर को लगता है कि सामने वाला उसे बेवकूफ़ बनाने के चक्कर में है। ये बात समझ लीजिए कि कोई कस्टमर नहीं चाहता कि उसे फंसाया जाए। बेहतरीन sales करने के लिए एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। इसमें उन प्रश्नों को खुद से पूछें जो कस्टमर की मुख्य आवश्यकताओं और इच्छाओं को उजागर करती हैं। फिर अपनी संभावनाओं को समझें कि आपका प्रोडक्ट या सर्विस इन आवश्यकताओं को बेहतर तरीके से पूरा कैसे कर सकता है। ये बात समझ लीजिए कि मनुष्य को जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वही उसे मोटिवेशन देती है। जैसे कि किसी के लिए वह पैसा हो सकता है, किसी के लिए सिक्योरिटी हो सकती है, या कोई किसी को पसंद करना हो, या स्टेटस और प्रतिष्ठा, या हेल्थ और फिटनेस, या प्रशंसा और मान्यता, या किसी फील्ड को लीड करना हो, या लव और सपोर्ट, या पर्सनल ग्रोथ, या पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन, पावर, इन्फ्लुएंस या पॉपुलैरिटी, इनमें से कुछ भी हो सकता है। इनमें से कोई ना कोई एक बात हर एक इंसान को मोटिवेशन देती है। इतना सब समझने के बाद कस्टमर से ओपन एंडेड प्रश्न पूछते समय इस बात का ध्यान रखिए कि सामने वाले से ऐसे प्रश्न ना करें जिसका आंसर हाँ या ना में होने के बाद ख़त्म हो जाता है। आपका फोकस इस बात पर होना चाहिए कि कस्टमर अपने बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बात करता रहे, तभी आप उसके क्लोज आ पाएंगे।
ओपन एंडेड प्रश्न अक्सर ऐसे शब्दों से शुरू होते हैं जैसे कि क्या, कहाँ, कब, कैसे, कौन और क्यों। इसलिए जब आप सामने वाले से प्रश्न पूछ रहे हो तो आप बातचीत को जिस दिशा में ले जाना चाहते हैं ले जा सकते हैं और सामने वाले को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। और अपने प्रेजेंटेशन के समय ऐसे सवाल पूछे जो बताते हैं कि व्यक्ति आपका कस्टमर है या नहीं। इन संभावनाओं को देखना, क्योंकि आपकी कंपनी के टॉप sales पीपल इसका यूज़ करते हैं और उन्हें अपने प्रैक्टिस में शामिल करते हैं। और आपको ऐसे दोस्त बनाना है जो कस्टमर की प्रॉब्लम को सॉल्व करता हो। जब कस्टमर आपसे बात कर रहे हो तो ध्यान रखें कि आपका कस्टमर अंदर से यह चाहता है कि मेरे लिए इसमें क्या है। कस्टमर के अगले चार प्रश्न है कि इसमें कितना खर्चा होगा और इन्वेस्ट करने पर उसे क्या मिलेगा और वास्तव में कब तक मिलेगा, और साथ ही आप किस तरह की एश्योरिटी या गारंटी दे सकते हैं। आगे है स्ट्रेटेजिक सेलिंग। अपने प्रोडक्ट या सर्विस को बेचने के लिए आपको यह समझना होगा कि आप क्या बेच रहे हो, आपका मार्केट और आपका कंपटीशन किसके साथ है। इसलिए अपने प्रोडक्ट की 10 सबसे आकर्षक विशेषताओं की लिस्ट बनाएँ, फिर इस बात पर विचार करें कि कोई व्यक्ति इसे आपकी कंपनी से क्यों खरीदना चाहेगा। अपने प्रोडक्ट में यूनिकनेस की पहचान करें। आगे ऑथर ने स्ट्रेटेजिक सेलिंग के चार एलिमेंट बताए हैं, जिसमें स्पेशलाइजेशन, डिफरेंशिएशन, सेगमेंटेशन और कंसंट्रेशन है। स्पेशलाइजेशन में आपको यह समझना है कि आपके प्रोडक्ट द्वारा लोगों को क्या प्रॉफिट हो सकता है। डिफरेंशिएशन में आपको यह समझना है कि प्राइस, क्वालिटी या यहाँ तक कि अपने खुद की ताकत से इसे कंपटीशन से अलग कैसे कर सकते हैं। उसके बाद सेगमेंटेशन है, इसमें उस ग्रुप को ढूंढना है जिसे प्रोडक्ट की सच में ज़रूरत हो। और अंत में कंसंट्रेशन है, जिसमें उन संभावनाओं पर फोकस करें जो आपको हायर रिटर्न देने के लिए सबसे ज़्यादा पसंद हो। आगे इन बातों से थोड़ा अलग, एक कोल्ड कॉल के माध्यम से अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए अपॉइंटमेंट प्राप्त करने के बाद मीटिंग होने पर उन प्रश्नों को पूछें जो आपके प्रोडक्ट या सर्विस के बेनिफिट पर जोर देते हैं। एग्जाम्पल के लिए कर्निंग ग्लास का मजबूत ओपनिंग स्टेटमेंट है, हम आपको ऐसा ग्लास दे सकते हैं जो टूटता नहीं है। जब आप संभावित कस्टमर के साथ मिलते हैं तो आपका गोल उन्हें कंफर्टेबल महसूस कराने, आपकी बातों पर सामने वाले का अटेंशन हो, ये जरूरी है। इसके लिए आपको अपने दिमाग में इन पांच मुद्दों को आसानी से सेट करने की ज़रूरत है। सबसे पहले उन्हें आश्वस्त करें कि आपके पास कुछ कहने के लिए इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा ये कि आप उचित व्यक्ति से बात कर रहे हैं। तीसरा ये कि अपने कस्टमर को आश्वस्त करें कि मीटिंग ब्रीफ होगी। चौथा ये कि प्रोडक्ट को खरीद कर कस्टमर को लगे कि उन पर कोई एहसान नहीं हो रहा है। अंत में संभावित कस्टमर को बताएं कि आप उन्हें बार-बार फ़ोन करके परेशान या लेने के लिए प्रेशर नहीं देने वाले हैं। आगे है, सामने वाले के विरोध करने पर काबू पाएं। ये बात समझ लीजिए कि विरोध करना कॉमन है। sales में विरोध ना हो इसके लिए उन संभावनाओं को बताएं कि आप लोगों के विरोध करने के पीछे की प्रॉब्लम को समझते हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं कि आपके जैसे बहुत से लोगों से जब मैं स्टार्टिंग में मिला तो उनकी भी सेम फीलिंग थी, लेकिन अब वे हमारे सेटिस्फाइड कस्टमर बन गए हैं। फिर अपने प्रोडक्ट या सर्विस के महत्वपूर्ण बेनिफिट को दोहराएं और कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आप अपने सेटिस्फाइड कस्टमर की संभावनाओं को बताते समय भी आपको विरोध का सामना करना पड़ सकता है।
तब आपको इस बात की दुहाई भी देनी है कि आपके कुछ सेटिस्फाइड कस्टमर आपके अच्छे दोस्त भी बन गए हैं और आप इनके घर फंक्शंस में भी जाते हैं, कईयों ने तो सामने से रेफरेंस भी दिया है। और साथ ही इस फील्ड में लोगों के साथ अलग अलग पहचान भी बन जाता है, जो कि फ्यूचर के लिए बहुत ज़रूरी है। इस तरह की बातें करना sales के लिए सबसे मजबूत हथियार बन सकता है। आगे है आपकी प्रोफेशनल पर्सनालिटी। sales में सब कुछ मायने रखता है, साथ ही लोगों पर आप क्या इंप्रेशन डालते हैं ये भी मायने रखता है। असल में बेहतरीन sales पीपल आराम से कॉन्फिडेंस और प्रोफेशनल इमेज बनाते हैं, जैसे कि ड्रेस प्रोफेशनली। नेक्स्ट वन, अच्छी तरह से खुद को तैयार करना। नेक्स्ट वन, अच्छी पोस्चर बनाए रखें और अपने बॉडी लैंग्वेज से अवेयर रहें। नेक्स्ट वन, बात करते समय आपकी आवाज़ मजबूत और क्लियर लगे। नेक्स्ट वन, आपका एक पॉजिटिव उत्साही दृष्टिकोण और एक हंसमुख आचरण हो। नेक्स्ट वन, साथ ही आपके कपड़े, सौंदर्य और बालों की लंबाई भी बहुत मैटर करती है। नेक्स्ट वन, आपकी sales मटेरियल को साफ, ऑर्गेनाइज, कलरफुल और अट्रैक्टिव रखें। नेक्स्ट वन, अपने डेस्कटॉप को व्यवस्थित रखें। लास्ट वन, हर किसी के लिए हर समय विनम्र रहें। आगे है बेहतरीन रूप से प्रेजेंटेशन करना। किसी संभावित व्यक्ति को कौन सा बेनिफिट या हॉट बटन सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है? आप अपने प्रोडक्ट की विशेषताएं बताएं। एक बार जब आप अपने कस्टमर के हॉट बटन को खोज लेंगे तो अपने प्रेजेंटेशन पर फोकस करें और इन फ्यूचर ये ये हो सकता है कि संभावनाओं को बताएं, जैसे कि sales में टेन परसेंट की वृद्धि, यदि संभव हो तो डिस्काउंट या मनी बैक की गारंटी भी दें। दिलचस्प बात यह है कि क्लाइंट को अगर खरीदना है तो प्राइस पर चर्चा करेगा, नहीं तो थंब रूल याद रखें, अपनी प्रेजेंटेशन खत्म होने तक प्राइस की कोई चर्चा ना करें। आगे है sales को कैसे क्लोज करें। लीडिंग sales पीपल अक्सर या तो द अप्रोच क्लोज या डिमॉन्स्ट्रेटिव क्लोज का यूज़ करते हैं। द अप्रोच क्लोज में आप क्लाइंट से अपनी प्रेजेंटेशन के बाद डिसीजन लेने के लिए कह सकते हैं। आप कुछ कह सकते हैं कि आप हमारी बातचीत के अंत में बताइए कि यह प्रोडक्ट आपको समझ में आया है या नहीं। ऐसा बोलने का मतलब है कि आप कस्टमर से खुले दिमाग से सुनने के लिए कह रहे हैं और उसने आपके प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में अच्छी तरह से सुन और समझ लिया है। अब कस्टमर अपना आंसर बता दे। नेक्स्ट है डेमोन्स्ट्रेटिव क्लोज में कस्टमर से पूछकर मीटिंग शुरू करें। आप ये समझ कर चल रहे हैं कि यदि वे खरीद लेंगे तो उन्हें क्या-क्या प्रॉफिट और बेनिफिट होगा। यदि आप अपने प्रोडक्ट का प्रॉफिट सामने वाले को सबूत के साथ दिखा सकते हैं तो इसका सामने वाले पे बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए आपका शुरुआती प्रश्न हो सकता है, मिस्टर राम, अगर मैं आपको आज के मार्केट में उपलब्ध बेस्ट इन्वेस्टमेंट दिखाता हूं तो क्या आप अभी एक लाख इन्वेस्ट करने की कंडीशन में हैं? एक अन्य ऑप्शन ये भी हो सकता है कि आप पावर ऑफ सिंगल क्लोज का यूज़ करें, जैसे कि आप कस्टमर से बात करते समय ऐसा बिहेव कर रहे हैं कि कस्टमर प्रोडक्ट को खरीद चुका है। बस आपको कहना है कि आप जो सर्विस खरीद रहे हैं इन फ्यूचर इस डिसीजन से आपको बहुत खुशी होगी कि आपने सही डिसीजन लिया था। आगे ऑथर ने sales में सफलता के लिए दस की बताए हैं। sales प्रोफेशन में जो टॉप ट्वेंटी परसेंट में आते हैं वे इन कॉन्सेप्ट्स की प्रैक्टिस करते हैं, जिसमें फर्स्ट वन है वह करो जो आपको करना पसंद है।
अपनी जॉब की तरह और अपनी ज़िंदगी में आपने जो एक्सीलेंस फैसले लिए हैं, उसी तरह आपको करना है बस। नेक्स्ट वन, असल में आप चाहते क्या हैं? ये पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए कि आप असल में चाहते क्या हैं। नेक्स्ट वन, दृढ़ संकल्प के साथ अपने गोल को पूरा करें। हमेशा फ्लेक्सिबल रहें। हमारे सोचने के हिसाब से चीज़ें हमेशा नहीं होती हैं, इसलिए अनचाही घटना के लिए खुद को प्रिपेयर करके रखें। नेक्स्ट वन, जीवन भर सीखने के लिए कमिटेड रहें। ये बात समझ लीजिए कि नॉलेज आपको कितना कुछ दे सकता है, आप सोच भी नहीं सकते। नेक्स्ट वन, समय का अच्छे से यूज़ करें। ज़्यादा ज़रूरी काम पहले और कम ज़रूरी काम बाद में करें। नेक्स्ट वन, लीडर्स को फॉलो करें। उन sales पीपल से बात करें जो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, वे बेहतरीन एडवाइस दे सकते हैं। नेक्स्ट वन, कैरेक्टर सब कुछ है। अपने आप पर भरोसा करें और चीज़ों को प्रमाणित होने दें। नेक्स्ट वन, अपनी जन्मजात क्रिएटिविटी को अनलॉक करें। अपने नेचुरल टैलेंट को ढूंढें और उसका यूज़ करें। नेक्स्ट वन, गोल्डन रूल का प्रैक्टिस करें। कस्टमर के हिसाब से उसे जो चाहिए वो ऑफर करें। लास्ट वन, सफलता की कीमत का भुगतान करें। जब तक आप अपने गोल तक नहीं पहुंच जाते तब तक पूरी मेहनत के साथ उसे पूरा करने में लगे रहें। हे दोस्तों, ये सारे कॉन्सेप्ट मैंने आपको the psychology of selling book से बताया, जिसके ऑथर है brian tracy. डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इस बुक को खरीद भी सकते हैं। और हाँ, brian tracy की बहुत सारी बुक्स की समरी मैंने ऑलरेडी बनाकर रखी है, जिसे आप आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और हाँ, कमेंट करके सजेशंस और आप नेक्स्ट वीडियो किस सेलिंग बुक्स पर देखना चाहते हैं ये भी आप बता सकते हैं। और इस वीडियो को अपने चाहने वाले और ग्रुप्स में शेयर करके लोगों तक नॉलेज को पहुंचाने में मेरी मदद कीजिए। अभी तक आपने इस चैनल को SBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। ऐसा करने पर ही आपको चैनल से रिलेटेड सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे, वरना नहीं मिलेंगे। आपने अपना कीमती समय देकर मेरी बात सुनी, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।